हेलो एंड नमस्ते, आप सभी का स्वागत है lecture number 22 of the science and tech series presented you by Alpha IAS Academy. I welcome you all and today we shall be discussing astrophysics and space technology. अब बेसिकली बड़ा फेवरेट सा टॉपिक है, आ, बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हैं, है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, लेकिन जो हमारे काम की चीज़ें हैं वही पढ़ेंगे। तो थोड़ा सा आपको मैं ओवरव्यू दूँ इंडियन स्पेस प्रोग्राम का, तो बेसिकली दो मेजर डिपार्टमेंट्स हैं जो इसके लिए वर्क करते हैं या एजेंसीज हैं। एक आपका जो डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, ठीक है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर आता है, and the ISRO, Indian Space Research Organisation. अच्छा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी इस वीडियो को ना 1.25x पे देखा करें, बेस्ट व्यूड है, it is best viewed at 1.25x, ठीक है। अब बात करें तो स्पेस टेक्नोलॉजी की जब हम बात करते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो उसको कवर करती हैं। तो आपके लॉन्चिंग व्हीकल्स हो गए, आपकी जो सैटेलाइट्स हो गई, सैटेलाइट्स में भी आपकी वेरियस सैटेलाइट्स होती हैं, वहाँ के चल के पढ़ेंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया। अब देख सकते हैं कि स्पेस प्रोग्राम कितना इंपॉर्टेंट हो गया आज के टाइम पे, ठीक है। अब हम स्पेस एथिक्स की बात भी करने लगे हैं, ये स्पेस वॉर की बात करने लगे हैं, ठीक है। तो कंटेम्प्रेरी टाइम्स में ये टॉपिक जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब जो बात स्टार्ट करते हैं लॉन्चर्स से, भाई लॉन्चर्स कौन-कौन से हैं। तो अगर, अ, मैं बात करूं आपकी, तो शुरुआत में जो था हमारे पास एस एल वी था, फिर ए एस एल वी था, फिर हमारे पास अब जो दो मेजर हैं हमारे पास वो P S L V and G S L V है, that is polar satellite launch vehicle and G S L V, that is geo synchronous satellite launch vehicle, ठीक है। अब ये जो है अभी इसका यूज, इन दोनों का यूज ज़्यादा नहीं किया जाता। ये P S L V X, X L है जिससे कि मार्स मिशन किया गया था, इसको मार्स ऑर्बिटर मिशन के नाम से भी जाना गया, ठीक है। तो polar satellite launch vehicle and geosynchronous satellite launch vehicle, that is G S L V. G S L V के भी भैया दो वो है, G S L V M K two and M K three. M K two थोड़ा सा लाइट वेट ले जा सकता है और एम के थ्री जो है, अगर आप मैं यहाँ पे अगर आप देख पाएँ तो मास लोड देखें तो इसका बाईस सौ के जी है, that is twenty two K G, और इसका जो पेलोड है वो है वो फोर थाउजेंड के जी तक ले जा सकता है। तो अभी जो हमारे पास सबसे खतरनाक रॉकेट है वो है G S L V M K three, ठीक है। इसमें भी टाइम टू टाइम चीज़ें जो है इम्प्रूव होती रहती हैं चीज़ें, ठीक है। फिर इन दोनों के अलावा एक साउंडिंग रॉकेट भी होता है। देखो साउंडिंग रॉकेट कुछ नहीं होता, साउंडिंग रॉकेट क्या होता है कि बेसिकली उसको यहाँ से आपने छोड़ा, वो एक ट्रेजेक्टरी ऊपर बेसिकली एक टाइप का रेकी करता है ये, ठीक है। ऊपर जो अपर एटमॉस्फेयर है उसको जांचता है कि भाई वहाँ कैसी हवाएं चल रही हैं, कितना टेम्परेचर है, कितनी ह्यूमिडिटी है, कितना प्रेशर है, ये सब चीज़ों के लिए ये साउंडिंग रॉकेट इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया कि ये हमारे लॉन्च व्हीकल है, आज के टाइम पे दो हैं, P S L V and G S L V, ठीक है। पी एस एल वी था जिसमें मार्स ऑर्बिटर मिशन भेजा गया था, ठीक है।
कुछ लॉन्चर्स हैं जो डेवलपमेंट में है, उसमें से दो दो लॉन्चर कौन से? R L V T D मतलब reusable launch vehicle technology demonstrator ठीक है। इससे पहले एक चीज़ पढ़ लेते हैं कि स्क्रैमजेट इंजन क्या होता है, ठीक है। तो स्क्रैमजेट इंजन क्या होता है, बेसिकली किसी भी रॉकेट को चलने के लिए एक फ्यूल की ज़रूरत होती है और उस फ्यूल को जलाने के लिए एक ऑक्सीडाइजर की ज़रूरत होती है। नॉर्मल रॉकेट्स में ये फ्यूल और ऑक्सीडाइजर दोनों ही रॉकेट के अंदर प्रेजेंट होते हैं, बट देन जो स्क्रैमजेट इंजन है वो फ्यूल के रूप में हाइड्रोजन का इस्तेमाल करता है। किसका? हाइड्रोजन का। और ऑक्सीडाइज ये लाइट हो जाता है किस वजह से? क्योंकि ऑक्सीडाइजर के रूप में ऑक्सीजन का इस्तेमाल करता है, और वो ऑक्सीजन कहाँ से लेता है? वो एटमॉस्फेयर से। तो टेक्स एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन और it uses atmospheric oxygen as an oxidizer, that's why it become light and easy to operate. These all technologies, in fact these both rockets, that is RLV TD and Scramjet TD, both are under development. They are under the trial stages. Some trials has been successfully conducted. ठीक है, अब स्क्रैमजेट इंजन पढ़ लिया आपने। देखो आरएलवी क्या है? रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल। अब होता क्या है कि बेसिकली हमने रॉकेट छोड़ा, भैया ऊपर गया, वो आके डूब जाता है, ठीक है, तो कितना पैसा बर्बाद हुआ। लेकिन अब आपने देखा होगा स्पेस एक्स का एक रॉकेट देखा था आपने कि जो आया वापस वो वापस वहीं आके खड़ा हो गया, ऐसे ऐसे देखा होगा आपने, ऐसा तो, ठीक है। तो वो क्या था आपका रीयूजेबल रॉकेट्स। तो to lower the cost of space operations we are using now using reusable operators, and now I would request the editor to put that picture, ठीक है। तो यूज रीयूजेबल रॉकेट कैसे होते हैं आप देख सकते हैं कि भैया कहीं से उठे, श्री हरिकोटा से उठे, फर्स्ट स्टेज हुई, सेपरेशन हुआ, जो और सैटेलाइट थी उसको ऑर्बिट की तरफ छोड़ के वो अपना ट्रैवल पाथ जो है ट्रैवल करती रहेगी और ऑर्बिट में जाके प्लेस हो जाएगी। खुद नीचे आ गए और नीचे आके जो है बेसिकली जो ये रॉकेट्स होते हैं ये क्या होते हैं, ये आपके रॉकेट प्लस एयरप्लेन दोनों को, दोनों के लिए होते हैं। मतलब ये दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है इसमें। तो जब वो उड़ते हैं तो एक रॉकेट की तरह उड़ते हैं, लेकिन जब वो लैंड करते हैं तो एक एयरक्राफ्ट, नॉर्मल एयरक्राफ्ट की तरह लैंड करते हैं, ठीक है। तो it has got both characteristics of both a rocket as well as an airplane, दोनों की इसमें जो है आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, ठीक है। अब बात करते हैं सैटेलाइट्स की। भाई सैटेलाइट्स हैं तो तीन टाइप की होती हैं, दो टाइप की होती हैं मेन मेन, वैसे तो बहुत सारे टाइप की होती हैं, ठीक है। हम एक कौन कौन सी पढ़नी है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट सिस्टम पढ़ लेते हैं, एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट्स पढ़ लेते हैं। भाई कम्युनिकेशन क्या है, देखो इंडिया, आपने इनसैट सुना होगा, ठीक है। नो इनसैट जो सैटेलाइट सिस्टम है ये एक टाइप का सैटेलाइट सिस्टम है, इसके अंदर बहुत सारे सैटेलाइट्स हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहले इनसैट वन बी छोड़ी गई थी कहाँ, 1983 में। उसके बाद आज के टाइम पर लगभग लगभग पंद्रह ऑपरेशनल पंद्रह सैटेलाइट्स हैं इनसैट के अंदर। जैसे आपका INSAT three A, three C, four A, four B, four C R, ऐसे ही एक जी सैट होती है, ठीक है। G sat six seven eight nine ten eleven, eleven नहीं है, ten twelve fourteen fifteen sixteen seventeen नहीं है, फिर एटीन, ठीक है। कुछ कुछ नंबर स्किप कर देते हैं, क्यों करते हैं हमें नहीं पता, कुछ खराब भी हो जाती हैं, कुछ सक्सेसफुल नहीं होते मिशन, ठीक है। तो इनसैट और जी सैट जब भी सुनेंगे तो ये क्या है, कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, आपस में कम्युनिकेट करती हैं ये, ठीक है। ऐसे ये भी हमने एक है ना जीपीएस भी बनाया है अपना, नाविक जिसको नाम दिया हमने, ठीक है। उसके अंदर हमने सेवन सैटेलाइट्स छोड़ी, जियो स्टेशनरी एंड जियो सिंक्रोनस, ठीक है। अब देखो सैटेलाइट्स भी एक क्या होती है, जियो स्टेशनरी होती है, एक जियो सिंक्रोनस हो सकती है। अगर आप देखेंगे ना डायग्राम जो आपके सामने चल रहा है, अगर आप उसमें देखेंगे तो बेसिकली जियो स्टेशनरी जो सैटेलाइट होती है वो जियो सिंक्रो जियो जियो सिंक्रोनस जियो स्टेशनरी जो सैटेलाइट होती हैं बेसिकली वो जियो सिंक्रोनस का ही एक पार्ट होती है। अब वो लेकिन वो क्या होती है, वो बेसिकली इक्वेटर के ऊपर होती है, ठीक है। वो होती किसके ऊपर ना, इक्वेटर के ऊपर होती है। उनका जो प्लेन होता है, प्लेन ऑफ रेफरेंस या प्लेन ऑफ मूवमेंट होता है या प्लेन ऑफ ऑर्बिटल जो प्लेन होता है उनका, जिसके अराउंड ऑर्बिटल प्लेन क्या होता है, जिस प्लेन पे वो घूमती हैं, ठीक है, वो क्या होता है आपका इक्वेटर होता है, ठीक है। तो ये थी बात किसकी, कम्युनिकेशन सैटेलाइट की। अब अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, तो अर्थ भाई अर्थ को ऑब्जर्व करती रहती हैं ऊपर से, ठीक है भाई, टेम्परेचर कहाँ कितना है, कितनी भाई बे ऑफ बंगाल में जो है लो प्रेशर बन रहा है, लो प्रेशर से क्या हो रहा है कि वहाँ पे तूफान आने वाला है, तो कैसे पता लगाते हैं आप, ये सब अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट से पता लगाते हैं ना भाई। पहली वार्निंग चालू हो जाती है कि 40 किलोमीटर रह गया है अब तूफान उड़ीसा कोस्ट या आंध्र कोस्ट को हिट करने के लिए, साइक्लोन हिट करने के लिए, तो जो है आप जो है खाली कर दें वो एरियाज, इतनी विंड स्पीड होगी। ये कौन करता है, ये सब अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट से करते हैं। आप कार्टोग्राफिक जो सैटेलाइट्स होते हैं, जो रिमोट सेंसिंग, रिमोट सेंसिंग जो सैटेलाइट्स होते हैं, ठीक है, उन सबसे करते हैं आप ये, ठीक है। अब इसके एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं, जो सबसे पहली जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट थी वो I R S one A थी। I R S one A nineteen eighty eight में इसको इसरो ने छोड़ा था, ठीक है। आज के लगभग लगभग तेरह थर्टीन जब हमने को डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करा तो थर्टीन सैटेलाइट्स थी, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में होती हैं। तो अगर आप सुनेंगे रिसोर्स सेट, रिसोर्स सेट, ठीक है, वन टू टू ए, ये एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। ऐसे ही आप कार्टोसेट, कार्टोग्राफी, कार्टोसेट सुनेंगे one two two A two B, ऐसे ही आप रिसैट, यहाँ पे सेट आ गया ना, वो मतलब अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। ओशन सैट, एक फिर सरल है, स्कैट सैट है, ठीक है। फिर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में कुछ जो है सन सिंक्रोनस में है, चार जो है जी जियो स्टेशनरी में, जैसे INSAT three D Kalpana, INSAT three A, INSAT three D R, ये सब किसमें है? आपके कार्टोसेट में। देन अब और क्या काम है सैटेलाइट्स का? भाई सैटेलाइट्स का काम क्या है? बेसिकली स्पेस साइंस को पढ़ना, एक्सप्लोरेशन को पढ़ना, जो वेरियस रेज हैं उसको पढ़ना। जैसे हमारा क्या था, मार्स मिशन जो था, मॉम मिशन, हमारा चंद्रयान जो था, चंद्रयान वन, ठीक है, जो कि अनफॉर्चुनेटली फेल हो गया, बट देन कोई बात नहीं, गिरते हैं शहर सवार मैदान जंग में, कोई बात नहीं, ठीक है, जो भाई ट्राई करता है वही तो फेल होता है। सबसे पहले मॉम में हम लोग सक्सेसफुल हुए तो चंद्रयान टू में हम लोग सक्सेसफुल हो जाएँगे। अभी हम गगनयान भेज रहे हैं, गगनयान में हम जो है मैन मिशन है वो हमारा, ठीक है, मैन मिशन में हम जो है पहुंचाएँगे। ऐसी एस्ट्रोसैट है, अभी इसके बाद एस्ट्रोसैट पढ़ाते हैं आपको। तो स्पेस साइंस को पढ़ने के लिए, स्पेस को एक्सप्लोर करने के लिए, कॉस्मिक रेस, यूनिवर्स को समझने के लिए भी सैटेलाइट्स का इस्तेमाल होता है, जैसे हमारा एस्ट्रोसैट, मार्स ऑर्बिटर मिशन, ठीक है, ये सब। फिर हमारे पास एक स्पेस एक्सप्लोरेशन की बात करें तो एक आई एक्स ए ई एक्सपेरिमेंट था, that is Indian X-ray astronomy experiment. इसमें कुछ नहीं, एक्सरेज को की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको स्टडी करने के लिए प्रोग्राम चलाया गया था, ठीक है। ये टी आई एफ आर है, Tata Institute of Fundamental Research Mumbai, plus एक you are Rao, you are Rao एक साइंटिस्ट थे, यू आर राव सैटेलाइट सेंटर है, ठीक है। उसमें इसको जो है बेसिकली इन दोनों ने मिलके ये चलाया था और 1996 में लगभग चलता था ये, तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बट हम इसका बता दें आपको, ठीक है। भाई एस्ट्रोसैट, एस्ट्रोसैट तो अभी 2015 में लॉन्च किया गया था इसको। भाई एस्ट्रोसैट है क्या? और एस्ट्रोसैट एक टाइप की स्पेस ऑब्जर्वेटरी है, स्पेस को ऑब्जर्व करेगी, बहुत ऊँची नहीं है, बहुत अंदर डीप नहीं है, थोड़ी सी ऊपर ही है अर्थ के, बट लेकिन क्या है कि एक भपका बनता है भाई जब ये सब काम करती है इसरो वगैरह, जब ये सब काम करते हैं तो इंडिया का भपका बनता है, ठीक है। इसका जो बेसिकली इसकी मिशन लाइफ, अब तो मिशन लाइफ इसकी एस्ट्रोसैट की ओवर भी हो गई, 2015 में ये हुआ था, पाँच साल इसकी जो थी मिशन लाइफ थी। आ, इसको छोड़ा गया था फोर स्टेजेस के अंदर, ठीक है, liquid solid liquid liquid solid. ये क्या होता है, प्रोपोर्शनल सिस्टम्स होते हैं, कई बार ऑल्टरनेट सॉलिड लिक्विड होता है, कई बार दो सॉलिड एक लिक्विड होता है, कई बार सॉलिड लिक्विड सॉलिड होता है। तो अलग अलग जो बेसिकली आप कौन सा सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल इस्तेमाल कर रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि क्या स्टेजेस ऑफ प्रपल्शन होंगी, ठीक है। अब ऐसे ही चंद्रयान वन, देखो चंद्रयान वन ऑब्वियस सी बात है, उसके तीन पार्ट थे, एक उसके अंदर ऑर्बिटर था, एक उसके अंदर लैंडर था, एक उसके अंदर रोवर था। कि भाई इसने जो है चाँद के ऊपर उतर के रोवर ने उसने जो है चलना था, बट अनफॉर्चुनेटली ऑर्बिटल जो स्टेज थी वो उसकी सक्सेसफुल रही, तो कुछ इमेजेस हमें मिली थी, बट देन जो लैंडर एंड रोवर था वो अनफॉर्चुनेटली जो है जो था कंट्रोल नहीं कर पाया, जाके मून के सरफेस पर टकरा गया। बट देन कोई बात नहीं, चंद्रयान टू उसके बाद अनाउंस कर दिया गया है, and soon we will have you know a satellite, not a satellite but a rover on the moon soon. And आशा करते हैं कि चंद्रयान टू सक्सेसफुल रहे और आप भी अपनी पढ़ाई में सक्सेसफुल रहें और कोई भी समस्या आए तो अल्फ़ा आई को कॉन्टैक्ट करें, याद करें, हम हमेशा आपके साथ हैं। ठीक है, इस लेक्चर में इतना ही। एक और लेक्चर पढ़ेंगे स्पेस टेक्नोलॉजी से और उसके बाद एक और लेक्चर पढ़ेंगे तो लगभग लगभग ट्वेंटी फोर लेक्चर सीरीज में हम science and tech का कोर्स खत्म कर देंगे। करंट अफेयर्स आपको अपडेट करते रहेंगे टाइम टू टाइम पे, but then this is the course syllabus of the science and tech and Alpha IAS make sure that it reaches you for free in a quality sense. Thank you very much. Take care, keep smiling, and bye bye.